स्वागत है दोस्तों आपका हमारे channel Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो में हम reasoning के बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर Blood Relation से संबंधित क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। दोस्तों रिश्ता सम्बंधी प्रश्न जो है SSC, railway, bank, upsc, group D और जितने भी एग्ज़ाम compitition exam होते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। इसमें से हर बार हर एक एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है दोस्तों एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और इनमें से वापस आने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं। तो दोस्तों अगर आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दे। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, अमित राहुल का बेटा है। दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो ट्रिक से आपको सॉल्व करके बताए जाएंगे और यहाँ पर हम वेन आर एक डायरेक्ट से आर एक्स से दोस्तों क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाएंगे। तो सबसे पहले अमित जो है राहुल का बेटा है, मान लेते हैं यहाँ पर अमित हैं और दोस्तों अमित जो है राहुल का बेटा है, तो राहुल यहाँ ऊपर हो जाएगा और अमित जो है इसके नीचे हो जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखनी है, अमित यहाँ नीचे हो जाएगा और राहुल ऊपर हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगला दे रखा है राहुल की बहन सारिका को एक बेटा सोनू। राहुल की बहन, तो राहुल की बहन दोस्तों इसके बराबर के साइड में लिखना है सारिका। सारिका जो है राहुल की बहन है और सारिका को एक बेटा सोनू और एक बेटी रीता है। तो सारिका के एक तो हो जाएगा बेटा सोनू हो जाएगा यहाँ पर और एक हो जाएगा दोस्तों इसकी बेटी जो है रीता हो जाएगी इसके नीचे, इस प्रकार से। अब दोस्तों आगे क्या दे रखा है कि राजा सोनू का मामा है, राजा सोनू का मामा है। तो अब दोस्तों राहुल के लिए तो दे नहीं रखा, तो राजा दोस्तों क्या हो जाएगा, इस सारिका का एक और भाई हो जाएगा राजा, तो वो सोनू के लिए क्या हो जाएगा दोस्तों, मामा हो जाएगा। उसके बाद राजा से किस प्रकार रीता का संबंध बताना है दोस्तों। रीता जो है वह राजा से किस प्रकार संबंधित है, रीता और राजा। अब इधर देख सकते हैं आप कि राजा के लिए रीता का क्या संबंध होगा, इस प्रकार से आपको आंसर बताना है कि राजा के लिए रीता किस प्रकार संबंधित है। तो दोस्तों राजा के लिए जैसे सोनू का मामा है ना राजा, तो इसी प्रकार रीता और सोनू दोनों आपस में बहनें हैं, या सोनू बेटा है तो ये इसकी बहन होगी। तो दोस्तों इसके लिए राजा के लिए ये भांजी हो जाएगी और रीता और सोनू दोनों के लिए राजा क्या हो जाएगा, मामा हो जाएगा, और राजा के लिए रीता भांजी हो जाएगी और सोनू जो है भांजा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, option number C right answer होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, दया का भाई अमित है।
दया का भाई अमित हैं, तो यहाँ पर हम लिख देते दया, और दया का जो भाई है वो है अमित, तो ये एक ही लाइन में आएगा अमित। उसके बाद दोस्तों दया का भाई अमित हो गया, और दया चंद्रा का बेटा है, दया जो है चंद्रा का बेटा है, तो दोनों भाई हैं तो दोनों चंद्रा के बेटे ही होंगे, तो यहाँ बीच में मैं इसके लाइन कर लेता हूँ कि चंद्रा के बेटे हैं। उसके बाद विमल चंद्रा के पिताजी हैं, चंद्रा के और भी पिताजी है ऊपर, वो हो जाएंगे विमल हो जाएंगे, ये इसके चंद्रा के ऊपर आ जाएंगे। अमित का विमल से क्या संबंध है, अमित का विमल से क्या संबंध है आपको बताना है। तो अमित का विमल से क्या संबंध है, कहने का मतलब विमल जो है अमित को क्या बोलेगा ये बताना आपको। विमल जो है अमित को क्या कहेगा, तो अमित के लिए ये क्या हो जाएगा, बेटे का बेटा क्या होता है, पोता होता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number A. Question number third की बात करें अगर हम तीसरे की, यदि वाई के पुत्र के पुत्र का भाई है, यदि वाई के पुत्र के पुत्र का भाई है एक्स, वाई के पुत्र के पुत्र का भाई है एक्स, तो अब क्या करना है दोस्तों, वाई यहाँ पर लिख लेते हैं हम वाई, और वाई का पुत्र और उसका भी पुत्र और उसका भाई है एक्स, इसका भाई हो जाएगा एक्स। अब पूछा है कि एक्स का वाई से क्या रिश्ता है, एक्स का वाई से क्या रिश्ता, मतलब वाई एक्स को क्या बुलाएगा, तो उसको पौत्र बुलाएगा, तो यहाँ हो जाएगा पौत्र। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है, ई का पुत्र ए है, ई का पुत्र ए है। दोस्तों सबसे पहले ई का जो पुत्र है वो हो जाएगा ए, ई का पुत्र ए हो गया, ठीक है। अब दोस्तों पुत्र है तो यहाँ मैं आगे प्लस लगा देता हूँ, पुत्र के लिए माइनस लगा देता हूँ। बी का पुत्र डी है, बी का पुत्र हो जाएगा यहाँ पर बी का पुत्र मान लेते हैं डी, बी का जो पुत्र है वो मान लेते हैं डी, ये बी का पुत्र हो गया डी, और इधर भी मैं प्लस लगा देता हूँ। ए का विवाह एफ के साथ हुआ है, ए का विवाह एफ के साथ हुआ है, तो यहाँ पर मैं एफ लगा देता हूँ जिसका विवाह एफ के साथ हुआ। अगर ये पुत्र है तो ये इसकी पत्नी है, तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। और फिर बी की पुत्री एफ है, ये जो है बी की पुत्री है तो मतलब ये दोनों भाई और बहन हो जाएंगे। डी बी का पुत्र डी भी है और बी की पुत्री एफ भी है, तो पुत्री है तो माइनस और ये भाई है तो प्लस हो जाएगा दोनों। डी का ए के साथ क्या संबंध है, डी का ए के साथ क्या संबंध है, डी का ए के साथ क्या संबंध है आपको ये बताना है।
कि ए जो है डी को क्या कहकर बुलाएगा। तो दोस्तों अब देखो इधर ये दोनों, ये इसकी जो है पति हैं, इस एफ का पति है ए और एफ का भाई है डी। ए जो है एफ का पति है और डी जो है इधर ये ये इस एफ का भाई है। तो अब जो पति के लिए पत्नी का भाई क्या हो जाएगा दोस्तों, साला। तो ये जो है यहाँ पर साला लगेगा। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Next question की बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव, ए तथा बी भाई हैं, ए तथा बी जो है भाई हैं। तो यहाँ पर हम बना लेते हैं ए और भाई हैं इसलिए प्लस, और बी इधर भी ये भाई हैं मतलब पुरुष है इसलिए प्लस। सी तथा डी बहनें हैं, सी और डी बहनें हैं, तो यहाँ पर बना लेते हैं हम सी और डी जो है बहनें हैं, सी और डी दोनों हो गई, ये बहनें हो गई, आपस में दोनों बहनें हो गई और ये दोनों भाई हो गई। ए का पुत्र डी का भाई है, ए का जो पुत्र है, ए का पुत्र मान लेते हैं यहाँ नीचे ए का पुत्र हो जाएगा, वो डी का भाई हो जाएगा। कहने का मतलब ये डी का भाई हो जाएगा तो ये प्लस, वैसे पुत्र है तो प्लस ही है, ये डी का भाई हो गया। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दे रखा कि बी किस प्रकार डी से संबंधित है, बी जो है डी से किस प्रकार संबंधित है, इसका मतलब डी जो है वो बी को क्या कहेगा। अब दोस्तों ये हो गया पुत्र, ये भाई हो गया, ये बहन हो गई और ये जो है ऊपर पिता हो गए। तो पिता का जो भाई है वो डी के किस प्रकार लगेगा, चाचा लगेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चाचा, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। Question number six, B D की माँ है, बी जो है डी की माँ है, तो यहाँ पर बना लेते हैं हम बी और ये हो जाएगी डी की माँ, तो डी आ जाएगा नीचे, ठीक है। अब पर डी बी की बेटी नहीं है, बेटी नहीं है तो इसका मतलब दोस्तों ये क्या हो जाएगा, बेटा हो जाएगा। उसके बाद ए एम का बेटा है, ए जो है एम का बेटा है, यहाँ पर मैं बना लेता हूँ एम को और इसका बेटा जो है ए है, तो ए बेटा है तो ये भी हो जाएगा प्लस का। और जी का भाई है, ये जो ए है दोस्तों ये जी का भाई है, तो जी यहाँ पर बना लेता हूँ, ये इसका भाई हो जाएगा, जी का भाई है। जी डी की बहन है, अब ये जी जो है डी की बहन हो रही है वापस, तो ये माइनस हो जाएगा, तो इधर ए की भी ये बहन हो जाएगी और डी की भी ये बहन हो जाएगी। एम बी का क्या है, एम जो है वो बी का क्या है, तो यहाँ अगर बात करें ये दोनों ये जहाँ पर दोस्तों ये भाई हो रहा है, ये बहन हो रही है और ये वापस भाई हो रहा है, तो कहने का मतलब बी जो है क्या है, माँ है यहाँ पर, तो और इधर वापस इसका पुत्र है तो ये क्या पिता होगा, पिता होगा। और दोस्तों बी का एम का बी से क्या संबंध है, तो बी जो है एम को क्या पुकारेगी, तो इसके लिए हो जाएगा पति।
बी जो है एम के लिए हो जाएगी पति, बी जो है एम बी का क्या है, एम जो है वो बी का क्या है, तो बी का ये एम जो है पति है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन नंबर, ए और बी भाई हैं। दोस्तों ए और बी भाई हैं, तो ये हो गया ए और ये हो गया बी, दोनों हो जाएंगे भाई, तो दोनों के ऊपर लगा दिया प्लस। सी ए की बहन है, सी ए की बहन है, सी को यहाँ लिख देते हैं और बहन है इसलिए माइनस और ए की, तो ए के साथ। उसके बाद डी ई का भाई है, डी जो है ई का भाई, यहाँ नीचे लिख देते हैं डी भाई है किसका, ई का, तो ये ई लिख दिया। और ई बी की पुत्री है, ई जो है इस बी की पुत्री है, पुत्री है तो यहाँ लग जाएगा इसके साथ माइनस। तो डी का चाचा कौन है, डी का चाचा, इसका चाचा, तो दोस्तों ये दोनों भाई बहन हो गए और ये इसका पिता हो गया और पिता का भाई ए मतलब बी का भाई ए है, तो ए क्या हो जाएगा, इसका चाचा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर है, डी का चाचा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, डी का चाचा ए हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठवां प्रश्न, ए बी का पुत्र है, तो कुछ नहीं करना दोस्तों, ए जो है बी का पुत्र है, तो यहाँ पर हम बना लेते बी और उसका पुत्र हो जाएगा ए। ए जो है बी का पुत्र है, तो ये आ गया ए बी का पुत्र है। उसके बाद सी ए का भाई है, सी जो है इस ए का भाई है, तो यहाँ पर आ गया सी ए का भाई हो गया। और डी सी का पुत्र है, तो डी नीचे आ जाएगा इस सी के पुत्र के रूप में और ये प्लस आ जाएगा। अब ए डी का कौन है, ए जो है डी का कौन है, डी का कौन है। अब ये ऊपर दोस्तों पिता होंगे इसके सी, और सी का मतलब पिता का भाई क्या हो जाएगा दोस्तों, चाचा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर है चाचा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, ए का पुत्र, ए का जो पुत्र है वो ई है, ए का जो पुत्र है वो दोस्तों ई है। अब यहाँ बना लेते हैं हम, ए का जो पुत्र है वो हो जाएगा ई, ए का पुत्र ई हो गया। उसके बाद बी का पुत्र डी है, बी का पुत्र डी है, तो यहाँ पर हम बना लेते बी और इसका पुत्र बना लेते हैं यहाँ पर डी, बी का पुत्र जो है डी हो गया। ई का विवाह सी के साथ हुआ है, ई का विवाह सी के साथ हुआ है, तो इसका विवाह हुआ है तो हम दोनों तरफ तीर लगाएं और सी के साथ हुआ है और ये पुत्र है तो ये क्या हो जाएगी दोस्तों, पत्नी हो जाएगी। ये पुत्र है तो ये क्या हो जाएगी, पत्नी हो जाएगी। और विवाह हो रहा है इसलिए दोनों ओर एरो लगाने हैं, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद सी बी की पुत्री है, सी जो है बी की पुत्री है, कहने का मतलब ये दोनों जो है दोस्तों भाई बहन हो जाएंगे, तभी बी की पुत्री होगी, क्योंकि बी का पुत्र डी है और बी की पुत्री सी है, तो ये आपस में क्या हो जाएंगे, भाई बहन हो जाएगी। डी का ई से क्या संबंध है, डी का दोस्तों ई से क्या संबंध है, ये आपको बताना है।
डी का ए से यानी कि ई जो है डी को क्या पुकारेगा, तो ई के लिए डी क्या हो जाएगा, ई का जो है दोस्तों ई की पत्नी है सी और सी का भाई है डी, तो ई के लिए क्या हो जाएगा, पत्नी का भाई हो जाएगा डी, तो पत्नी का भाई क्या हो जाएगा, साला। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर साला जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें हम तो ए बी तथा सी की माता है। ए जो है बी और सी दोनों की माता है यहाँ पर, तो ए को हम बना लेते हैं यहाँ ऊपर और यहाँ बना लेते बी और सी दोनों की ये हो जाएगी माता। ठीक है, ए जो है बी और सी की माता हो गई। यदि डी सी का पति हो, डी जो है इस सी का पति है, सी का पति है यानी कि प्लस, और सी का पति है तो सी क्या माइनस होगी तो ये डी प्लस होगा, डी पति है तो। ए डी के लिए है, ए का डी से क्या संबंध है, यानी डी जो है ए को क्या पुकारेगा। तो अब इसके लिए क्या होगा, ये इसकी बेटी है तो अब ये सास भी हो सकती है, ससुर भी हो सकता है। अब क्वेश्चन में आपको देखना है, आपको सास दे रखा तो सास राइट करना है और ससुर दे रखा तो ससुर राइट करना है। तो इसमें सास दे रखा तो आप डी यानी कि सास जो है राइट कर दोगे, क्योंकि पत्नी के पत्नी के पिता ससुर होते हैं और पत्नी की जो माँ है वो सास होती है, तो इसमें सास दे रखा है तो आपको ऑप्शन नंबर डी जो है राइट करना है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवन है कि एक्स और वाई दो भाई हैं, एक्स और वाई दो भाई हैं, तो यहाँ हम बना लेते एक्स और यहाँ पर बना लेते हम वाई, दोनों हो जाएंगे भाई, एक्स और वाई दोनों हो गए भाई। अब क्या करना है, बी ए का भाई है, बी बना लेते हैं यहाँ ऊपर और ये क्या है भाई है और किसका है ए का, ए का जेंडर अभी हमको नहीं दे रखा है, लेकिन ए एक्स की माँ है, ए जो है एक्स की माँ है, माँ का मतलब माइनस होगा जेंडर और ये एक्स की माँ हो जाएगी। बी का वाई से क्या संबंध है, बी का वाई से, इन दोनों का हमको संबंध बताना है, इन दोनों बी का वाई से, बी का वाई से क्या संबंध है, तो बी का वाई से क्या संबंध हो जाएगा, मतलब वाई जो है बी को क्या कहेगा, तो बी को कहेगा ये मामा, क्योंकि दोस्तों ये दोनों भाई हैं तो भाई भाई की जो माता है और उस माता का जो वापस भाई है वो क्या हो जाएगा, मामा हो जाएगा। तो भाई के लिए बी क्या लगेगा, मामा हो जाएगा, क्योंकि भाई की मतलब भाई की माता यानी अपनी माता, या इसकी खुद की भाई की माता है ए, और इसका जो भाई है वो क्या हो जाएगा, मामा हो जाएगा भाई का।
तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, A option number. Next question की बात करें ट्वेल्व नंबर, एक्स वाई की बहन है। एक्स जो है दोस्तों वो वाई की बहन है, एक्स बहन है तो माइनस और किसकी है, वाई की, तो ये वाई, वाई के की पुत्री है। अब वाई भी जो है के की जो पुत्री है, तो के की पुत्री है मतलब ये भी क्या हो जाएगी, माइनस पुत्री है। और किसकी, के की पुत्री है। अब के हमको नहीं दे रखा, के जो है एल का पति है, के जो है एल का पति है, तो एल का पति है तो एल स्त्री होगी और के जो है पुरुष हो जाएगा, पति है तो पुरुष होगा, ये प्लस हो जाएगा। एल का वाई से क्या संबंध है, एल का वाई से क्या संबंध है, मतलब वाई के लिए एल क्या हो जाएगा। अब देखो दोस्तों ये हो गए इसके पिता, वाई के के जो हो जाएंगे पिता हो जाएंगे, और पिता की पत्नी यानी क्या हो जाएगी, माँ हो जाएगी। तो वाई के लिए एल क्या हो जाएगा, माँ का संबंध हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी माता, माता जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।